असलाम उलाइकुम, इसमा किचन वो फिशाम दीर, आज हम आपको जैसा के ये मेरे टेबल पे आज देख रहे हैं, आप करेले रखें में कटे वे, और चने की दाल उबली भी है, टिमाटर भी है, प्यास भी है, मैं आपको इसका तरीका अज बताने लगी हूँ, चने की दाल और करेले में इस करके बनाने का, करेले मैंने काट लिये हैं, लंबाई की उस पे ये रखें किस तरह करेले काटें, इसको मैं नमक थोड़ा सा लगा के और इसको एक टोकरी में डाल दूँगे, और इसको अच्छे तरीके से धूलोंगी, और इसका पानी सारा निकाल दूँ और एक पौ के करीब मैंने चने की डाल लिए और आदा किलो के करीब करी ले लिए चने की डाल को मैंने उबाल लिया है इस तरह का उबाला है मैंने के चने की डाल ना जादा नरम हो और ना जादा सखत हो बिल्कुल ऐसी हो के बिल्कुल गली भी डाल हो यह हल्दी डाल के एक तोसके नमक करते हैं को तो बोड़ने के लिए रख दिया था और यह उबल गई है तीन अदर बड़े साइस के मैंने ट्रमाटर लिए हैं चार अदर हरी मिल्च है हरे अदनिया बारी कटावा चार अदर बारी के प्याज ने एक टी स्पून सफेज जीरा भूनावाय एक टी स्पूल लाल मिरज पी सीवी एक टी स्पून नमक एक टी स्पून हल्दी यह अब शुरू करते हैं एक पैन में हम यह तरेले हमने दो के अच्छे तरीके से निचोल लिये थे और मैंने एक कडाई के अंदर प्रेवे डाले के लिसरे क्याइचे के बाद करती हैं एक बीथ हैं वह मैंने नहीं निकाले इससे बीथ या ज़ेते रापंदे नाही फिंसे नहीं और आप devamा करेले हमारे जब फ्राई हो जाएंगे फिर हम इसके अंदर प्याज शामिल करेंगे निकाले में इसके अधर मैं आगक करेli करेले करेला चाहरी चाह गया दो प्यासा आठीक abundance करें के करेल्य कृष्ट के लिए घंडे शामिल का सब्टेब घंडे ड्रहकर कोणक्छिए अब बडल भीजिए अब डल-जैए चाहिए बुम करते बिश्मिल्ला रखांगे सब्सक्राइब मत्राइए नमच, जीरा, अपरनी यह समाटों अब आपके टायए अब ननीक सभ़िपांगे बिल्कुर अच्छे तरीके से टिमाटर भी हो गए मैं अब यह दाल उबली भी थी यह मैं इसमें शामिल करें इसमिल्लाइगा इसमिल्लाइगा यह बहुत ही टेस्टी होते हैं आप लोग जरूर बनाएं और मेरी रेसिपी बनाई ही ट्राई करें जरूर बनाएं अब इसके अंजर में यह मैंने तीन-चार हरी वज़ी परकें की यह मैंने काट ली बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बहुत ही मदेदार होते हैं प्रेले वैसे भी नहीं आएं में और इसमें चने की दाल के साथ और पीमे में भी अच्छे लखते हैं चने की दाल का अलग ठेस काता इस तो जरूर प्राई करें इसने छोड़ दिया हुए विलकुल मसाले ने घी और चने की दाल भी मिक्स हो गई हुए अब हम इसको डिशावर करते हैं चने की दाल करे लिए हमने डिशावर कर लिए में अब इसमें हम यहरा दन्या डालेंगे इसमें डाया आने वहीं मैं अब इसको इसी तरह सर्फ करूंगी और यह थोड़ा सा गरम असाला को रहा है यकीन करें बहुत ही मज़ेदार होते हैं और मेरी अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो आप मुझे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें अपनी दौा में यार रखें अस्सलाम अलेकुम और हम दुआ है